Smart school, the smart school, ये मेरा School है।
Basic food groups. A food group is a collection of foods that share similar nutritional properties. ठीक है, हमारे पास जो फूड है उसकी डिफरेंट कलेक्शन और प्रॉपर्टीज़ हैं, वो मैं आपको नीचे जो डायग्राम दी गई है उसमें डिफाइन करूँगी। Following are important food groups that given us energy to stay healthy. जो हमारे पास डिफरेंट फूड के ग्रुप्स हैं वो हमें ताकत देते हैं और हमें स्टे हेल्दी, हेल्दी रखने में मदद करते हैं। वो क्या है? ग्रेन्स, जिसमें ब्रेड आपको शो हो रही है, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और सब्जियां हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स, डेयरी प्रोडक्ट्स क्या है? दूध और मक्खन, ये जो है वो चीज़ें हैं। इसके अलावा हमारे पास प्रोटीन्स हैं, fats and sugars. Grains such as bread, rice and pasta are very important source of many nutrients. अब ब्रेड जो है, राइस, पास्ता जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट सोर्स है न्यूट्रिएंट्स का। They give us energy to keep us going all day. वो हमें सारे दिन में एनर्जी जो है वो देती है। ये डायग्राम्स में आप डिफरेंट जो है वो देख रहे हैं grains, fruits and vegetables and fruits. Fruits and vegetables are low in fat. Fruits और वेजिटेबल में सबसे कम फैट होता है। They help to prevent us from falling sick. अच्छा, ये अब हमें रोकती हैं जो हमारे अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की जो बीमारियाँ होने लगती हैं, पैदा होने लगती हैं, वेजिटेबल और फ्रूट्स जो हैं वो उसको प्रिवेंट करती हैं। They give us energy to grow and get strong, और हमें ताकत देती हैं ग्रो बढ़ने में एंड गेट स्ट्रॉन्ग, ताकतवर होने में। अब नीचे आप देख सकते हैं हमारे पास वेजिटेबल और फ्रूट्स में डिफरेंट किस्म की जो है ना वो वैरायटीज़ जो है वो हमारे पास अवेलेबल है। Page number 15 students, dairy products. Dairy products में मैंने आपको पीछे भी डिफाइन किया था, जिसमें दूध, मक्खन, इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो शामिल होती हैं। Dairy products include milk, cheese, cream, butter and yogurt. They provide energy to our body. ये आपकी बॉडी को ताकत फराहम करता है। They also keep our teeth and bone strong. ये आपकी हड्डियों और टीथ, आपके दांतों को ताकतवर बनाते हैं। आपको कहते हैं ना दूध पिए, दूध आपने लाजमी पीना है। क्यों? आपकी ग्रोइंग एज है, उसमें आपके टीथ जो हैं वो टूटने हैं 7 ईयर्स में, उसके बाद न्यू टीथ आने। आप दूध पियेंगे तो आपके टीथ जब आएंगे दोबारा वो स्ट्रॉन्ग होंगे, बोन्स और आपकी हड्डियाँ भी, ठीक है। Proteins, This group include poultry, fish, meat, dry beans, eggs and nuts. These foods are good source of proteins of our body. अच्छा, आपकी बॉडी के लिए अब इसमें पोल्ट्री में हैंड्स वगैरह आ जाती हैं, फिश, आगे प्रोटीन में है, मीट है, एग्स हैं, अंडे वगैरह, नट्स, ये जो तमाम चीज़ें हैं आपको बेस्ट प्रोटीन फराहम करती हैं। They helps to grow, ये आपको बढ़ने में, रिपेयर एंड रिन्यू। अच्छा, कोई चीज़ जैसे गाड़ी है या कोई आपकी घर का टॉय है, ख़राब हो जाता है, उसको रिपेयर करने में कुछ चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं, तो वो जब तक चीज़ें आपके पास ना हो वो आप कहें कि भी आपका जो टॉय है ये रिपेयर नहीं हो सकता। इसी तरह अगर आपको रिन्यू, आपके बॉडी पार्ट्स को रिन्यू या रिपेयर करने की ज़रूरत है तो आपके लिए protein is very important. Okay okay student, number 5 है fats, oils and sugars. Okay, these foods provide us energy, ये तमाम चीज़ें हमें एनर्जी देती हैं, but they are not healthy, लेकिन ये हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं है। If eaten, अगर आप खाते हैं लार्ज अमाउंट, ज़्यादा मिकदार में, ठीक है। वो क्या कह रहे हैं, फैट्स, ऑयल्स और शुगर्स जो हैं वो ज़्यादा मिकदार में हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं है, लेकिन ये फिर भी अगर ज़्यादा मिकदार में खाई जाए, लेकिन ये फिर भी हमें ताकत फराहम, एनर्जी जो है वो हमें फराहम करती हैं। फैट सच एज, फैट्स में क्या क्या चीज़ें हैं, butter, cheese and oils belong to this group. अब ये इस ग्रुप में आती है, मक्खन, पनीर वगैरह जो है वो इस ग्रुप में आती है। स्वीट सच एज डेजर्ट्स, अच्छा स्वीट्स में डेजर्ट्स हैं, चॉकलेट्स हैं, candies contain a large amount of sugar, इनमें एक शुगर की लार्ज अमाउंट, बहुत।